हेलो बच्चों, क्लास फोर्थ रेंड बुक की बुक से आज हम लोग पढ़ेंगे चैप्टर नमबर 11 सुनील लांस अलेसन अजब सुनील ने क्या सीख आज सीखी तो पहले मैं आप लोग को एक स्टोरी सुनाती हूँ इसी की पुरा हिंदी मैं आपको सुनील एक बच्चा था उसके पापा ने उसको केला दिया खाने को और उसने केला ठाकर अपनी खिड़की से छिल्का बाहर फेंग दिया बाहर वो चिलका सड़क पर गिरा जहां पर एक बुड़े अंकल जा रहे थे और अंकल जी का पैर स्लिप कर गया यानि कि फिसल गया वो और गिर गया फिर उनको चोट लग गई इस पर सुनील हसने लगा उनके पापा ने देखा तो सुनील को उन्होंने डाटा कि ये तो अच्छी बात नहीं है कि कोई गिरे और आफ़से और कहा कि जाओ और उनकी हेल्प करो तो सुनील और उनके पापा दोनों लोग गये और अंकल जी को उठाया और उनके घर तक छोड़ कर आए जब घर तक छोड़ कर आए तो अंकल जी ने उनको दोनों को थैंक्यू बोला और अपनी इस गलती पर सुनील को बहुत शर्मिंदगी हुई उसको ऐसास हुआ कि मैंने बहुत गलत काम किया है फिर उसने प्रॉमिस किया पापा से कि अब मैं कभी भी चिलका इधार उधार नहीं फेकूंगा उसको डस्पिन में ही डालूंगा जैसे आप लोग इसको में सारा कूडा डस्पिन में डालते हैं केला खाने के बाद जब फूट्स मिलते थे वैसे ही उसने भी कहा कि अब मैं डस्पिन में ही डालूंगा अब इस चैप्टर को हम लाइन बाइन पढ़ेंगे और उसके बाद में आप लोग इसके डिफिकल्ट वर्ट्स लिखेंगे फिर कुशन अंसर करकर काम करकर आप मुझे सेंड करेंगे चलिए पढ़ते हैं इट वाज अ संडे ये रविवार का दिन था सुनील वाज हैविंग ब्रेकफास्ट विधिस फादर थुनीन अपने पापा के साथ रिखफास्ट यानि की सुबह का नाश्टा कर रा था इस फादर गेव हिम बनाना एक बनाना दिया उसके पापा ने उसको केला दिया उसने केला तो खा लिया और छिलका खिर्की के बाहर सड़त पर फे दिया एक बुड़े आदमी वहां पर टहल लाते हैं बनाना पील मिज केले का चिलका उन्होंने केले के चिलके पर ध्यान नहीं दिया नोटिस मिज ध्यान नहीं दिया इस पर पैर रख यसे पैर रख यह वह स्लिप कर गया सुनील लाफ ड़ इस पर हस पड़ा अब बुड़े आदमी उट नहीं पा रहे थे विकॉज ही गॉट इंजर्ड इंजर्ड में चोट लग दे थी क्योंकि उन्हें चोट लग दे थी इसलिए वह उट नहीं पा रहे थे His father who was watching all this His father में सुनील के पिताजी जो सारी चीज़ों देख रहे थे उन्होंने सुनील के पास आकर कहा Came to सुनील and said Don't laugh, हसो मत The old man fell because you threw the banana peel on the road बुड़े आदमी इस लेगी रहे हैं क्योंकि तुमने केले का चिलका सड़कर फेका था You should have put it in the dustbin तुम्हें उसे dustbin में फेकना चाहिए था Now let's go and help him चलो और उनकी मदद करो They helped the old man to get up उन्होंने बुड़े आदमी की साहता की उठने में And took him to his home और उसको उनके घर पहुँचाया The old man thanked him बुड़े आदमी ने उनको धन्यवाद कहा क्योंकि जब आपकी कोई help करता है तो हम उसे धन्यवाद कहते हैं Thank you बोलते हैं Sunil felt ashamed for his wrong behavior Wrong means गलत behavior Missed वेवहार Sunil को बहुत ही ज़्यादा शर्मिंदगी महसूस ही Felt means महसूस ही अपने इस बुरे वेवहार पे And said sorry to the old man और उसने पुड़े आदमी को sorry कहा जब ही आपको कोई गलती फीलो कि हमने गलत कहा तो हमें sorry कहना चाहिए Letter Letter means बाद में ये चिठ्थी वाला letter नहीं L-A-T-E-R है इसकी और उसकी spelling में difference होता है Letter Sunil said sorry and promised his father बाद में उसने पापा को भी sorry कहा और promise किया वादा किया Father that he would always through waste in the dustbin कि वो हमेशा ही जो भी waste चीज़े होंगी छिलका या और सारी चीज़ें वो सारा dustbin में डालेगा उके बच्चों इसको आप दुबारा से read करिएगा कहीं कोई problem आती है तो आप पूछेगा झालेगा